आज मैं करने वाली हूं शिव जी और परवती जी का स्केच्च आज मैं करने वाली हूं शिव जी और परवती जी का ड्रॉइंग आज मैं दिया यहां पर एक बुक में कर रही हूं एक फो साइस की शीट है यह है हमारी स्केच्च यह हमारी पूरी स्केच्च अब हमें से टाक करना है यहां पर मैंने इस पर ब्लू कलर लिखा हूं यहां पर ब्लू और रेड जहां जहां करना है मैं लिखती है तो अब हम इसे करेंगे डार्क शेड में यहां पर मैं कलर करने के लिए यूज करूंगी ब्रश पैन यहां पर हो गया है हमारा स्केच रेडी मैंने आउटलाइन कर लिया है यहां पर मैंने यूज किया है डॉम्स की प्रश पैन आउटलाइन करने के लिए तो अब हम करेंगे कलरी से तो पहले हम करते हैं रेड कलर से तो यहां मैं यूज कर रहे हूं सीम ब्रेश पैन रेड कलर का तो यहां मैं यूज को नेल्स की उपर भी जो मनी नेल्स द्रॉग किया था इसे भी कलर कर देना है जिस ने मैं चैनल को भी तक सिस्क्राइब नहीं किया है जल्दी जाके सिस्क्राइब कीजिए और बेल बटल में प्रेस कीजिएगा ताकि मेरे हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पॉस्ट पॉस्ट सकें और मुझे मैं इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कीजिएगा इंस्टाग्राम के लिंक में डिस्क्रिप्शिन में दे दूंगी पार्वाती जी की और मैंने यहां पर किया है और अपनी इस लाइन पर करेंगे ब्लू कलर यहां पर मैं यूज करूंगी लाइट ब्लू ब्रेश पैन का हो क्या है यहां पर मेरा शिव जी का भी लेख पींटिंग अब हम करेंगे पार्वाती जी के पार्वाती मा के गुंग्रू जो की हमें लॉंग से बनाना है थोड़ा से लॉंग करके बनाना है करके रेख बनान है यहां पर यहां है यहां बनाना झाल अज़ा है करवाश बनान यहां ब Clayton झाल झाल आप स्केच अब हमें देंगे इसे शेड देंगे झाल झाल यहां पर मैं यूज़ कर देंगे विर्ण ब्लेंडिंग स्टेंप यूज़ कर सकते हैं या पींट प्रेश्च यूज़ कर सकते हैं ब्लेंड करने के रिए तो गयास यहां पर हो गए है मेरी पूरी compete painting अगर आपको अच्छी लगी है मेरी वीडियो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जल्रूर करना और मैरे आपको न्यूटिफाइ कर दें तो अभी के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ बहुत जल्द